हाय दोस्तों, तो आज हम Growth chart Percentile वाला सिस्टम समझेंगे, ठीक है। तो आपने बहुत जगह देखा होगा, PSM से लेकर Paediatrics तक आप ये ज़रूर देखते होंगे कि भाई इतना Standard deviation और इस ऊपर और नीचे का है तो वो नॉर्मल है, या ये Percentile सिस्टम चार्ट देखा होगा कि भाई यहाँ से जो यहाँ तक जा रहा है वो 97th percentile में लाई कर रहा है बच्चा। और आपने अंडर फाइव बच्चों का Growth chart जब आपने ट्रेस किया हुआ तो भी ऐसा चार्ट देखा होगा कि आप कोशिश करते हैं कि भाई कोई से Percentile में फिट हो, ठीक है, ज़्यादा वेरिएशन नहीं है। फॉर एग्जांपल मान लो ये 3rd Percentile का बच्चा जा रहा है, एकदम से यहाँ पे आ गया, फिर ऊपर आ रहा है, चलो ठीक है ना, बट ये नीचे जाता गया तो एक तरह से आपको एक ये आ, उसकी ट्रेजेक्ट्री बता देता है बच्चे की। तो आप यहाँ देख सकते हो ट्रेजेक्ट्री चल रही है। तो इसमें अपने को टर्म्स मिलते हैं कि भाई Standard deviation, Percentile तो और Normal distribution. तो इसको समझने में अपन बहुत गलती कर जाते हैं और पूरा कंसेप्ट बिगड़ जाता है, क्योंकि एक क्लिनिशियन को पता होना चाहिए कि भाई कौन सा बच्चा या कौन से Growth ट्रेजेक्ट्री में जा रहा है या इन चीज़ों का मतलब क्या है। तो आज हम इस चीज़ को बहुत अच्छे से क्लियर करने वाले हैं। तो पहले अपन Percentile का मतलब समझते हैं। तो Percentile क्या होता है, बहुत आसान शब्दों में बताता हूँ। मान लीजिए 100 बच्चे हैं, ठीक है, तो आपका Percentile आया ट्वेंटियथ, ठीक है, ट्वेंटियथ Percentile. तो यानी इसका मतलब ये हुआ आपके जो नीचे बच्चे हैं वो 20 होंगे और आपके ऊपर होंगे 80। वापस से समझते हैं। और सबसे इजी तो ये है फिफ्टी Percentile है आपका, तो 50 ऊपर है आपके और 50 नीचे हैं। ये आपने आजकल बहुत स्कोरिंग में पढ़ा हुआ। और दूसरा Percentile के बाद में आता है Standard deviation, ठीक है। ज़्यादा इसके ऊपर बात नहीं करूँगा, ये अपन PSM में पहले से, PSM में पहले ही पढ़ा दिया जाता है। और बेसिकली ये एक डिस्पर्शन बताता है आपको, ठीक है। तो मान लो कोई भी एक डेटा सेट सेट है अपने पास x one, x two, x n तक, ठीक है। तो मान लो अपने पास दो डेटा सेट है, एक ये और एक ये। हालांकि ये कोई रेलेवेंट नहीं रखता समझने में, बट फिर भी अपन थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग ले लेते हैं। तो मान लीजिए एक का ग्राफ यूँ जा रहा है, ठीक है, इस वाले का, और इस वाले का ग्राफ यूँ जा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ इसका Standard deviation ज़्यादा है, उसका कम है। क्यों? क्योंकि इसका आप डिस्पर्शन देखिए मीन पोजीशन से बहुत ज़्यादा है और इसका कम है। तो एक तरह से आपको ये फैलाव बताता है, स्प्रेड बताता है एक मीन पोजीशन या डेटा के बराबर में, राइट और लेफ्ट में। तो अब अपन ये एक बार प्रोटोटाइप देखते हैं, आपने यही प्रोटोटाइप देखा होगा। तो मान लो अपन ये एग्जाम्पल लेते हैं एक सेट का, कि इसका पहले थोड़ा सा मतलब समझ लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक Growth दे रखी है और यहाँ से एक बच्चा है, मान लो लीन थिन पेरेंट्स हैं, उसके पतले दुबले से पेरेंट्स हैं, तो उसके ऑब्वियसली बच्चा मोटा ताज़ा तो होगा नहीं, या कोई रॉबस्ट कॉन्स्टिट्यूशन तो होगा नहीं, ठीक है। जेनेटिक्स से डिसाइड होता है, इसके सबके फॉर्मूले भी होते हैं, बट अपन कंसेप्ट समझ रहे हैं। थर्ड थर्ड सबसे कमज़ोर मान लीजिए अपन एक बच्चा ले रहे हैं जो कि नॉर्मल है, हालांकि आप ग्रोथ पैटर्न देखोगे थर्ड से 97 Percentile के बीच में अगर ग्रोथ पैटर्न जा रहा है तो वो नॉर्मल माना जाता है, इसके नीचे एबनॉर्मल होगा, ठीक है। तो मान लो एक एज इन मंथ्स है ये, और मान लो लेंथ है, तो किसी पेरेंट ने अपनी बच्चे की एज और मंथ के हिसाब से लेंथ चार्ट है उनके पास, चार्ट पहले से ही बना हुआ होता है जो कि जो कि WHO ने बनाया गया है, ठीक है। उसके बारे में अपन बात करेंगे। तो उसके पेरेंट्स ने मार्क करने लग गया, ठीक है, तो उसको ये एक मिला, तो उसको 3rd Percentile मिला, ठीक है। अब एक दूसरा अपन ग्रुप लेते हैं, रॉबस्ट पेरेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा मसल मासा अच्छा है, तो ऑब्वियसली बच्चा भी उनका कॉन्स्टिट्यूशन रॉबस्ट होगा, ठीक है। तो उसका 97 एग्जाम्पल लेते हैं, 97th में लाई कर रहा है ये ये ये। तो अपन ने अभी समझा कि होता क्या है Percentile, इसका मतलब 97th Percentile का मतलब ये है इस बच्चे के नीचे 97 बच्चे होंगे, ठीक है, और इसके ऊपर सिर्फ 3 होंगे। तो मतलब जो इसका जो लेंथ जा रहा है ये बहुत लंबा होगा अपनी क्लास में, और इसके नीचे मान लो 100 बच्चे हैं, सारे परसेंटाइल्स लेकर आए, तो इसके ऊपर सिर्फ 3 बच्चे होंगे और इसके नीचे 97 बच्चे होंगे, ठीक है, समझ गए। वैसे ही फिफ्टी Percentile है, ये बच्चा बीच का रहेगा, इसके ऊपर भी उतने ही और उतने भी ऊपर लंबे उतने ही नीचे छोटे रहेंगे। वैसे फिफ्टींथ का मतलब, फिफ्टींथ का मतलब क्या हुआ, इसके नीचे फिफ्टींथ, पंद्रह बच्चे नीचे रहेंगे और बाकी के 85 ऊपर रहेंगे लेंथ में, ठीक है। तो Percentile का मतलब तो आप समझ गए हो। अब अपन थोड़ा सा और डीप अंडरस्टैंडिंग लेते हैं Normal distribution की, ठीक है। तो यार ये Normal distribution Curve होता है, ठीक है। तो इसका अपन मीन लेते हैं ज़ीरो, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये अपन एक डेटा सेट को नहीं ले रहे। हालांकि आपने ये ज़रूर पढ़ा होगा कि कोई भी अपन मान लो एक डेटा सेट लिया, मैंने एक रिसर्च की, एक्स वन आया, एक्स टू आया, एक्स थ्री आया, तो मुझे इसकी कैलकुलेशन ईजी करने के लिए फॉर्मूला होता है, मैं इसको Normal distribution Curve में बदल लूँगा, जिससे कि मुझे ये पता रहेगा कि एरिया कितना है अंदर का Curve, क्योंकि ये गिवन पोजीशन गिवन चीज़ें हैं। आपने जैसे लॉग में देखा होगा हर एक लॉग बेस टेन की वैल्यू वैल्यू में अपन कन्वर्ट करते हैं क्योंकि ईजी रहता है। वैसे ही इसको अपन Normal distribution में कर लेते हैं, ठीक है। अब इसको थोड़ा समझते हैं। पहले जो अपने को सबसे इम्पॉर्टेंट बात है समझने वाली वो ये है, आपने ज़रूर देखा होगा कि प्लस माइनस टू एस डी लिखा है। मान लो अपन ओ पी गहे की बात करते हैं, एक रिजल्ट निकालते हैं कि भाई plus minus two S D है बच्चे की Growth, तो वो नॉर्मल है। तो इसका मतलब क्या होगा पता है, 3rd Percentile से लेकर 97 Percentile, जो कि अपन ने बात की। तो ये Standard deviation को Percentile में जब कन्वर्ट करते हैं तो ये डेटा आता है कि अगर minus two S D, for example ये माइनस टू एस डी मेरा, ठीक है, ये टू है, ठीक है, तो ये माइनस टू एस डी है और मान लो ये टू एस डी है, प्लस टू एस डी, तो इसके बीच में जो ये एरिया है ना, ये ये जो बच्चे हैं ये नॉर्मल जा रहे हैं, ठीक है, ये नॉर्मल जा रहे हैं। अब इसके एक्सट्रीम राइट और एक्सट्रीम लेफ्ट में जो है वो या तो ज़रूरत से ज़्यादा है या ज़रूरत से कम है, ठीक है। एक बार अपन इसको थोड़ा सा और समझ लेते हैं। मान लो मैंने कोई एक रिसर्च हाइट से समझ लो, ठीक है ना, सबसे इजी तो ये है, ठीक है। तो एक हाइट का मैंने बेल Curve बनाया, ठीक है, एक बेल Curve ही है। तो मैंने ये देखा कि ये है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी या नंबर ऑफ पीपल, और ये हाइट है, ठीक है। अब अपने को क्या समझ में आया कि भाई जिस सबसे ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी के जो लोग हैं ना, ये ये यहाँ लाई कर रहे हैं। तो मान लो ये हाइट है पाँच फुट, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा की हाइट क्या है, पाँच फुट है। अब जैसे जैसे आप आगे जाते रहेंगे ये हाइट इंक्रीज़ हो रही है ना, मान लो ये आठ फुट तक आ गया, तो कितनी हाइट है भाई इनकी, बहुत कम लोग हैं जिनके आठ फुट है, या चार या ढाई फुट ही है। तो ये कोई, मैं तो एक एग्जांपल ले रहा हूँ, पिट्यूटरी डिसऑर्डर जिनका होगा, बट ये नॉर्म एक पूरी पॉपुलेशन का हो सकता है, ठीक है, एक ढाई फुट का है, तो ये उतने कम है। फ्रीक्वेंसी आप देखो यहाँ पे कम है और यहाँ ज़्यादा है, और यहाँ उत, उतनी ही कम है, आठ फुट के भी उतने कम है जितने ढाई फुट के लोग हैं। तो इसका मतलब आप समझें, ऐसा ही होता है एक इंस्टेंट में। जो कि अपन ने अभी Growth chart देखा, ये बहुत बड़ा एक डेटा कलेक्शन होता है जो कि WHO या कोई भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन करती है। हर एक रेस, रिलीजन, कास्ट के बच्चों को ऑब्जर्व किया जाता है। मान लो एक बच्चे को मैंने, तो ये इंडिया है और अफ्रीक सॉरी ये एशियन कॉन्टिनेंट है, ये अफ्रीकन है और ये नॉर्थ अमेरिका है, ठीक है। तो इसमें से यहाँ साइंटिस्ट ने डेटा कलेक्ट करने लगे वन मंथ, फिर बच्चे को फॉलोअप किया पूरे मान लो पाँच ईयर्स तक। अफ्रीका में भी वैसे ही किया वन मंथ से लेकर फाइव ईयर्स तक, नॉर्थ अमेरिका में भी ऐसे ही किया वन मंथ से लेकर फाइव ईयर्स तक। तो सब बच्चों का एक डेटा कलेक्शन हुआ। तो उन्होंने ये देखा होगा कि भाई जो सबसे ज़्यादा बच्चों का जो डेटा जा रहा है ना, कि वो इसके हिसाब से जा रहा है फिफ्टी Percentile, ठीक है। तो ऑब्वियसली डेटा कलेक्शन किया, उसको मिलाकर सब कुछ मिला के इन्होंने एक कॉमन ओपिनियन बनाई कि भाई फिफ्टी Percentile वाला बच्चा जो होगा ना, बर्थ में समय मान लो एक एक्स इसका ए बर्थ हुआ तो उसका एक एक्स लेंथ है या वेट है, तो जाते जाते ये ये ट्रेजेक्ट्री फॉलो करेगा। अब उन्होंने रिसर्च की है भाई इतनी लंबी, तो अब उनको पता ही ट्रेजेक्ट्री ऐसे जा रही है, ये कोई मन से ही नहीं लाइन दी हुई, उन्होंने एक रिसर्च की है या फॉलोअप किया है कि भाई इतने एज में इतना जा रहा है, इतने एज में इतना जा रहा है और वैसे जा रहा है। और ninety seven, ninety seven percentile वाला बच्चा भी वैसे ही जा रहा है, ठीक है। तो जो कि ऑब्वियसली स्टैट से आया है, स्टैट, Statistics से आया है कि भाई ये जो बच्चा है जो कि मान लो ये जैसे मैंने एग्जांपल बताया, ये खाते पीते परिवार का है, ये थोड़े गरीब परिवार का है, ठीक है। तो भाई जो खाते पीते परिवार का है, रॉबस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका ऐसा वेट बढ़ेगा, ठीक है। मान लो ये बच्चा जाते जाते इससे यहाँ डिप कर जाए, तो मैं एज अ क्लिनिशियन मुझे पता होगा कि ये गड़बड़ हो रही है और इसको कोई डेवलपमेंटल डिले, डेवलपमेंटल डिले नहीं है, कोई ग्रोथ रिटार्डेशन तो नहीं हो रहा, ठीक है। और वैसे मान लो 3rd Percentile का बच्चा एकदम से ऊपर चला जाए तो हो सकता है कोई जाइजेंटिज्म हो रहा है या कोई और बीमारी हो, तो अपन इससे एक डेवलपमेंटल डिले और भी हार्मोनल एंडोक्राइनोपैथीज या कोई भी बीमारी का पता लगा सकते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट होता है। तो Growth chart का मतलब अपने समझा कि भाई Percentile और Standard deviation, तो ये दो चीज़ें होती है समझने वाली, ठीक है। अब लगता है आपको Standard deviation, Normal distribution और Growth chart को कैसे कोरिलेट किया जाता है, और Percentile वाला सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसका मतलब क्या होता है। वापस से 3rd Percentile और 97th percentile के बीच में अपन Growth पैटर्न मानते हैं, नॉर्मल है, और ये उसके हिसाब से फॉलोअप करते हैं। उसके नीचे या इसके ऊपर एबनॉर्मल माना जाता है, और फिर बाद में वो आप उसको मैनेजमेंट क्या करना है या उसको कैसे डील करना है वो अलग बात है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया। देखने के लिए thank you, good bye.